आज हम बनाएंगे स्कूल का सलवार।
तो इसे मैं 47 हिप साइज़ बनाऊंगी। तो इसकी लंबाई है 36 एंड हाफ और इसकी मोहरी है नीचे से 13 और इसका आसन 10 है। और इसकी बेल्ट की जो लंबाई रखेंगे हम वो 9 इंच रखेंगे और चौड़ाई हिप के अकॉर्डिंग रखेंगे, प्लस उसमें 6 इंच प्लस करके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमने कपड़े को यहाँ पर फोल्ड कर दिया है और फोल्ड हमने यहाँ पर चौड़ाई से किया है, मतलब इसको चौड़ाई में फोल्ड किया है, लंबाई में नहीं किया है। अगर हम लंबाई में इसको फोल्ड करते तो हमारा कपड़ा वेस्ट जाता। तो हमने इसको अच्छे से सेट कर लिया है कपड़े को। अब हम इसकी बेल्ट निकालेंगे सबसे पहले। तो 9 इंच पर हम निशान लगाएंगे क्योंकि हमने 7 इंच इसको रेडी करना है, 2 इंच एक्स्ट्रा लिया हमने नेफे के लिए। अब यहाँ पर बेल्ट की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो चौड़ाई का निशान कैसे लगाएंगे, हमारी जितनी भी हिप होगी ना, जैसे कि यहाँ पर 47 इंच है हमारी हिप है, उसमें हमने प्लस 6 इंच करना है तो कितना हो जाएगा 53। तो 53 53 पर निशान लगाना है इस तरीके से। यहाँ पर ना सलवार में लगभग 6 इंच की ही लूजिंग बहुत होती है, इससे ज़्यादा मत रखिएगा, तो इससे ज़्यादा रखेंगे तो बहुत लूज़ हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पर नेफे के लिए 2 इंच पर मार्क कर रहे हैं, जो कि हम इसमें नाड़ा डालेंगे। तो ये हमारा तैयार जो बेल्ट होगा वो 7 इंच का होगा। तो इसको भी हम स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेते हैं। तो चलिए अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। जहाँ तक हमने कपड़े को फोल्ड किया था वहीं पर तक इसे कट करना है इस तरीके से। और ये हमारा फोल्ड है तो इसे भी हम खोल लेते हैं इस तरीके से, और हम इस तरीके से फिर ज्वाइन करेंगे तो हमारा बेल्ट तैयार हो चुका है। अब हम बचे हुए कपड़े को, जो साइड से कपड़ा है उसको भी कट कर लेते हैं। तो अब हमने कपड़े को जैसे था वैसे ही फोल्ड करना है और इसका पैचे निकालने हैं। तो हम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे। हमने 2 पैचे तैयार करनी है और पैचे की जो चौड़ाई है वो हमारी कितनी है, 7 इंच है। तो हमने हमने ये डबल फोल्ड नहीं किया है, बस सिंगल फोल्ड किया है एक ही बार। तो यहाँ पर हम 14 पर निशान लगाएंगे, 7 का दुगना 14 होता है, तो यहाँ पर 14 इंच पर निशान लगाएंगे और आधा इंच हम इसमें एक्स्ट्रा भी ले लेंगे। वो क्यों लेंगे, वो मार्जिन में जाएगा हमारे सिलाई मार्जिन में, तो उतना ही कपड़ा फोल्ड करेंगे हम। तो अब हम इसको भी इस तरीके से फोल्ड फोल्ड कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर 7 इंच का निशान लगाएंगे और आधा इंच मार्जिन लेना है हमने। तो अब हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो हमारी सलवार की लंबाई कितनी थी, 36 एंड हाफ थी, उसमें से हमने 7 इंच माइनस कर देना है तो आया हमारा 29 और उसमें 2 इंच प्लस करना है तो हमारा 31 हो जाएगा, जो कि नेफा फोल्ड में जाएगा। तो हमने यहाँ पर 31 पर निशान लगाए हैं और इसी के अकॉर्डिंग हम इसकी कटिंग करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर निशान लगाने के बाद इसकी कटिंग भी कर लेते हैं।
और इसके बाद इसको खोलेंगे, इसका जॉइंट भी खोल लेंगे क्योंकि हमने दो पैचे तैयार करने हैं, दो अलग अलग पैर के। तो यहाँ पर हमने निशान भी लगा देना है कि ये सुलटा है कि उल्टा, ताकि हमने stitching करते समय पता रहे। उसके बाद हमारा ये पैचे भी बन के तैयार हो चुका है। अब हम बचे हुए कपड़े को ले लेते हैं और फोल्ड कर लेते हैं। तो हमने उसी तरीके से कपड़े को फोल्ड करना है। यहाँ पर कपड़े को मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ, एक बार फोल्ड कर रही हूँ उसको मैं। तो मैंने कपड़े को अच्छे से बिछा लिया है। अब हम यहाँ पर आसन का निशान लगाएंगे। तो आसन का निशान लगाने के लिए क्या करेंगे हम, तो हमें 10 इंच यहाँ से इस कॉर्नर से निशान लगाना है और 10 इंच हम उधर कॉर्नर से निशान लगाएंगे। तो पहले हम यहाँ से निशान लगा लेते हैं। देखिए कपड़े को अच्छे से सेट कर लेते हैं और अब 10 इंच इस कॉर्नर से निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर ये तैयार जो होगा हमारे 9 इंच का आसन रहेगा, क्योंकि हमारा आधा आधा इंच मार्जिन चले जाएगा ऊपर और नीचे में। तो यहाँ पर मैं अब इस कॉर्नर से उस कॉर्नर तक इंच टेप को इस तरीके से तिरछा रखूँगी और निशान बना लूँगी इस तरीके से। तो इसी निशान पर अब हम कटिंग करेंगे।
तो फिर चलिए कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से मैं सीधी लाइन पर ही कटिंग कर रही हूँ। अब हमारे पास ये चार पार्ट निकल गए हैं, दो एक पैर की और दो एक पैर की। तो अब हम जो बीच का जॉइंट है ना उसे भी खोलेंगे। ये हमारे आसन है, आसन पर हमारा जॉइंट है तो उसे भी खोल लेते हैं। और अब मैं काटते समय इस तरीके से हल्का सा आसन पर गोलाई दे दूँगी, बस हल्का से ही देना है, हमें ज़्यादा नहीं देना है क्योंकि इस पर ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये खुला होता है सलवार, इसीलिए इस पर आसन पर ज़्यादा गोलाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये जो बीच का पार्ट ये भी है ना पैचा बंद है, इसे भी हम खोलेंगे, इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं।
तो इसके जॉइंट को हमने खोल लिया है और उसके बाद आप अच्छे से कपड़े को मिला लीजिए। थोड़ा सा भी छोटा बड़ा हो रहा है तो एक्स्ट्रा कपड़े को काट दीजिए और आसन पर गोलाई भी दे दीजिए। अब हमारे पास ये चार पार्ट तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको रख लेते हैं और रख के आपको दिखाते हैं। तो देखिए हम कपड़े को खोलते जा रहे हैं और इस तरीके से रखते जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है पूरे कटिंग के बाद हमारे पास इतना ही कपड़ा एक्स्ट्रा बचा है और एक एक्स्ट्रा भी नहीं है क्योंकि हम इसका नाड़ा बनाएंगे तो ये नाड़े में चले जाएगा। तो आप देखिए ये इसकी कलियां हैं और बीच का पार्ट हमारा पैचे है और ऊपर से बेल्ट है।
तो इस साइड से जब कलियाँ आएंगी तो बेल्ट के ऊपर से तो ये पूरा कपड़ा कवर हो जाएगा। ये कुछ इस तरीके से कवर हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसका stitching पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी। Thank you for watching, bye bye.